हलो फ्रेंट्स वैलकम टो माई चैनल फ्रेंट्स आज में आप लोगों के लिए एक और कंपैरिसन वीडियो लेकर हासिर हूं आज में बात करने वाले हूं ममा अर्थ उप्टन बॉड़ी योगर्ट एंड ममा अर्थ उप्टन अल्ट्रा लाइट जेल ओल फ्री कई हो जाएगा कि को इन में से प्रड़ेक्ट परचीम eard जेलिए फड़ा अर्वीडियो को स्टार्ट करे देले हूं सबसे पहले हम बात करेंगे ही अफिन की ग्र सांटे कि सेम दोनों जार परके किस अम आते हैं एप सांटे के आप डाैस कर दोनों प्रोडित निद्रा सां जिसमें आपको सेम 200 ml क्वांटिटी के साथ 2 यर्स की सेल्फ लाइफ मिलती है दोनों ही प्रोडेक्ट फ्रेंस पारावीन सिलिकन फ्री है डर्मेटोलोजिकली टेस्टेड है और दोनों ही स्यूटेबल है और स्किन टाइप के लिए चलिए अब मैं आपको इनको आपन करके दिखाते हूं सबसे पहले मैं आपको आपन करके दिखा रहे हूं उप्टन यॉगर्ट इसकी फ्रेग्रेंस मुझे बहुत ही अच्छी लगती है और देख सकते है कि इसका जो टेक्शर है वो एक दम यॉगर्ट के जैसा है उप्टन इसको थोड़ा सा अपनी हैं पर दिखाते हूं आपको इसका जो टेक्शर है वो कुछ हिस ट्राइब का है एकदम यॉगर्ट के जैसा है देखते ही खाने का मन करता है अब मैं आपको दिखाते हूं अल्ट्रा-लाइट जिल तो आप देख सकते हैं दोनों ही सेम नज़र आते हैं हम देखते हैं तो तो यह भी एक्टम योगर्ट का जैसा है खाने का बन करता है कि बस खा जाएं फ्रेग्रेंस की बात करें तो फ्रेंस तो फ्रेग्रेंस उप्टन की जैसी है बट जो बॉड़ी योगर्ट है उसकी फ्रेग्रेंस स्ट्रोंग है और जो ओल फ्री मॉस्टराइजर है उसकी फ्रेग्रेंस बहुत ही माइल्ड है बहुत ही सूधिंग फ्रेग्रेंस है तो इन दोनों की फ्रेग्रेंस की बात करें तो और फ्रेंड्स मुझे सबसे ज़्याद अची अची फ्रेग्रंस लगी है और फ्री मॉश्टराइजर की इसकी फ्रेग्रेंस ज़्यादा अची है और जानैसके क्वार्टि दिए और ले लेते हैं दोनो ही फ्रेंट ती जानी हिस्किन एबिकली जानी होते हैं मेरी मेरी बाद करें तो बादी आपके तो जया हम है यह 3 क्यूंतलु कुछ लिए को दाख धाबों के लागडबों को डाओ करता है देङ्चे को कम जा लिोर्डी नीं नीगेट है स्कीनलेड बनाता है and saffron हमारे skin tone को even बनाता है skin पर glow लेकर आता है so दोनों के ही main ingredients जो है वो same है and full ingredient list इनके back में दी गई है आप यहां से read कर सकते हैं full ingredient की list friends upton body yogurt आता है deep moisturization के लिए and जो oil free moisturizer है यह आता है deep hydration के लिए body yogurt क्लेम करता है कि यह आपको long lasting moisturization देता है lightweight formula है quick absorb हो जाता है so yes यह आपकी skin में बहुत जल्दी absorb हो जाता है बहुत ही lightweight है and long lasting moisturization देता है आपको and oil free moisturizer क्लेम करता है quick absorb हो जाता है 24 hours का hydration देता है reduced sun damage आपकी skin जो sun to damage हो गई है यह उसको reduce करता है उसको repair करता है so friends अब बात कर लेक्ते हैं मेरे experience की इन दोनों product को use करने की so इन में first difference मुझे लगा है इनके texture का जो oil free moisturizer का texture है वो ज्यादा smooth है upton body yogurt के comparison में next difference है इनकी fragrance का oil free moisturizer के fragrance बहुती soothing है दोनों की fragrance upton की है but body yogurt की fragrance थोड़ी सी strong है and oil free moisturizer की fragrance है थोड़ी सी mild है body yogurt के comparison में mild है and बहुती soothing है बहुती refreshing है इसकी fragrance so मुझे oil free moisturizer की fragrance जादा अच्छी लगी है next difference यह है की upton body yogurt आप से body पर use कर सकते है and oil free moisturizer है इसे आप अपने face and body दोनों पर use कर सकते है next difference है skin smooth होने का दोनों ही आपकी skin को smooth बनाते है but oil free moisturizer आपकी skin को जादा smooth बनाता है body yogurt के comparison में next difference absorb होने का so oil free moisturizer skin में जादा absorb होता है जादा जल्दी जादा gap नहीं है एक या दो सेकंड का ही है but upton body yogurt के comparison में oil free moisturizer जल्दी absorb हो जाता है next difference है इनके long lasting होने का friends इस hand पर मैंने upton body yogurt अपलाई किया था तो आप देख सकते है कि इसमें यह जो लाइन बनी है और अभी मैं आपको इस hand पर दिखाते हूं तो दोनों पर ही जैसे हम लाइन बनाते है तो जिस hand पर oil free moisturizer यूज किया है उस hand पर जो यह लाइन बनी है यह क्विक अन्विजिबल हो जाते है बिल्कुल भी दिखाई नहीं देती है बट जिस side आप देख सकते है कि मैंने इधर body yogurt अपलाई किया थोड़ी सी visible होती है so oil free moisturizer जैसा कि claim करता है कि 24 hours का आपको hydration देता है और upton body yogurt claim करता है कि यह आपको लंबे time का hydration देता है friends जादा time तक आपकी skin को hydrate रखता है oil free moisturizer body yogurt से जादा time तक यह आपकी skin को hydrate रखता है glow की बात करें तो दोनों से ही आपके skin पर same glow आता है उसमें कुछ खास difference नहीं है next difference जो है इन दोनों product में वो यह है कि इनके price में बहुत जादा difference है जो body yogurt है इसका price है 499 रूपीज और oil free moisturizer का जो price है वो है 349 रूपीज so friends 150 रूपीज का difference हो गया इन दोनों product में और जो quantity आपको मिलती है वो same मिलती है इसका price है 499 और 349 तो आप देख सकते हैं कि 150 रूपीज का इन में difference हो गया है so एक तो इनके price में काफे difference है क्वांटिटी दोनों में ही आपको same मिलती है और फिर आप body yogurt से body पर यूज कर सकते हैं और oil free moisturizer आप body and अपने face दोनों पर ही यूज कर सकते हैं ये एक और benefit हो गया और next benefit हो गया कि जो body yogurt है उसके comparison में आपकी skin अगर damage है तो oil free moisturizer और भी जल्दी आपकी skin को repair करता है ये कुछ differences है जो मैंने notice किया है इन दोनों product को use करते time so friends ये मेरा experience है अगर मेरे personal favorite की बात करें तो body yogurt के comparison में मुझे oil free moisturizer बहुत जादा अच्छा लगा है दोनों ही अच्छे लगे हैं और जब comparison की बात आती है तो oil free moisturizer मुझे बहुत जादा अच्छा लगा है क्योंकि body yogurt के comparison में इसके बहुत सारे benefit है और प्राइस में आप देख सकते हैं कि अच्छा खासा difference है तो मुझे oil free moisturizer जादा अच्छा लगा है ये मुझे जादा पसंद आया है body yogurt के comparison में ये था आज का वीडियो ये था मेरा experience जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया I hope अब आपका confusion दूर हो गया होगा कि आपको कौन सा product purchase करना चाहिए कौन से product में आपको पैसे invest करने चाहिए अगर आप इन दोनों को purchase करना चाहते है तो आप वेस्टिस कर रहे है आप इन में से एक ही product purchase किजिए and in my opinion आपको body yogurt के comparison में जो oil free moisturizer है वो purchase करना चाहिए एक तो आपको कम price पर मिलता है same quantity आपको मिलती है और आपको self life भी oil free moisturizer में ज्यादा मिलती है तो in my opinion आपको oil free moisturizer purchase करना चाहिए option body yogurt purchase नहीं करना चाहिए उसमें अगर आप दोनों product purchase करते है तो body yogurt में आप पैसे जो डालते है वो वेस्टिस है और पैसे बिल्कुल भी आपको waste नहीं करने चाहिए इसलिए मैंने आज की वीडियो आप लोगों के साथ share की है कि आप अपने पैसे waste ना करें आपके पैसे save हो ताकि इसी टाइप की और वीडियो मैं आप लोगों के साथ जो भी शेयर करूं आपके पास notification पहुंच जाए कि हा मैंने वीडियो अपलोड की है बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूले क्योंकि इससे आपको तुरन notification मिलता है कि नई वीडियो आ गई है और इस